मेरे को टैक्स सिस्टम से खुंदक है हिंदुस्तान के। हिंदुस्तान जैसी जगह में आप चालीस परसेंट टैक्स ले रहे हो, तीस से चालीस परसेंट, कैपिटल गेन पे अट्ठाईस परसेंट देते हो आप। भाई साहब, आपका बच्चा ना सरकारी स्कूल जाता है, आप मरने को आओगे आप सरकारी अस्पताल नहीं जाओगे, आपके सरकार से कोई फैसिलिटी नहीं मिल रही है जिसके लिए आप पैसा नहीं दे रहे हो। बाकी आप अभी कुछ टोल करते हैं ना जो तीन सौ बीस रुपए के, जब तीन सौ बीस रुपए देने जाओ ना तब बंदा हिसाब लगाता है यार तीन सौ किलोमीटर भी नहीं है तो मतलब एक रुपए पर किलोमीटर तो मेरा ऐसा ऐड हो गया। जो टैक्स पेयर है ना वो चैरिटी कर रहा है देश में, उसको कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा। जब आपको पता है कि मैं दस रुपए कमाऊंगा और चार रुपए सरकार रख लेगी, आप उसको महीनों में गिनो तब आपको खटकेगी बात। बारह महीने में से पांच महीने आप सरकार के लिए काम कर रहे हो, चमकी बात। अपनी जिंदगी में देख लो कितने साल आपने सरकार की गुलामी करनी है, कि, किसकी बात के किसके लिए कमा रहे हो। उसके बाद सात महीने में से ही आपको अपना निकालना है, चाहे वो एजुकेशन हो गई, चाहे आपको घूमने जाना है, चाहे आपको दारू पीनी है, जो भी करना है वो सात महीने में से ही निकालना है। पांच महीने तो स्वाहा हो गए और हम सब एक्सेप्ट करके बैठे हैं, हाँ जी है, है ऐसे ही है जी। जो बिजनेस वाला है उसको भी ये बात चमकती है, पर वो शाना है, ठीक है, वो नहीं देता टैक्स, आपके पास ऑप्शन ही नहीं है, आपको तो टी डी एस कट के आएगा जी, आपका फॉर्म सिक्सटीन मिल जाएगा, जाओ सरकार से क्लेम कर लो, कुछ बनता है आपका। इंडिया में tax is punitive, on top of this you are paying eighteen percent G S T, तो सात महीने में से और डेढ़ महीना गया जी, किसके लिए रहे हो? अगर आज शाम को कोई समुद्र में कूदा तो मैं जिम्मेवार नहीं हूँ, ठीक है। <laughs> बिजनेसमैन सरकार को गाली दे रहा है, सरकार उसको चोर बोल रही है, देश चला बिजनेसमैन ही रहा है। मेरा व्यू सिंपल है इसमें भाई साहब, बीस परसेंट टैक्स लो, पांच परसेंट जी एस टी लो, कोई स्लैब नहीं, कोई सात लाख नहीं, कोई ये नहीं, कोई वो नहीं, वो फालतू के सी ए की नौकरियां आपने जस्टिफाई कर रखी हैं, कुछ नहीं होता। तुम सिंपल बोल दो जी आपकी जितनी इनकम है उसमें बीस परसेंट टैक्स लगेगा। आप कॉर्पोरेट हो, एल एल सी हो, एस ई जेड में हो, साठ साल की उम्र के ऊपर हो, कुछ भी नहीं फर्क पड़ रहा भाई, बीस परसेंट टैक्स है, फ्लैट है, हिसाब लगा ले अपना, कितने अंदर आए, कितने बाहर गए, कितने बचे, बीस परसेंट देना है, that should be it. But the सरकारी बाबू sitting have a very different view. उनको ये है, ये मेरे को ना दो करोड़ हिंदुस्तानी मिले, इनसे निकाल लो साला सब कुछ, साला मर कैसे नहीं रहा अभी तक, वो वहीं पे टैक्स रेट बढ़ाया जा रहा है। यार तो बेस बढ़ा ना, एक इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड करके चीज होती है इकोनॉमिक्स में। आपने जब बीस परसेंट टैक्स रेट कर दिया, जो दस बंदे बोल रहे थे भाई मैं तो पैन भी नहीं बनवाऊंगा, वो भी बोलेगा ठीक है यार बीस रुपए के लिए मैं क्यों चोरी करूंगा। वो इलास्टिसिटी ऑफ चोरी भी है उसमें। आपको लग रहा है कि हमने टैक्स रेट चालीस से बीस करा तो आपका टैक्स कलेक्शन आधा हो जाएगा, मैं आपको लिख के दे रहा हूं, टैक्स रेट आधा करना ना, आपका टैक्स कलेक्शन डबल होने वाला है।